नमस्कार दोस्तों मैं हदिस मिस्तर आप सभी का स्वागत करता हूँ डिकोड एक्जाम के इस डेली केंटरफेस प्रगाम में कैसे हम सभी लोग आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई को बहुत ही बहतर धंक से कर रहे होंगे देखे आज है 19 जुलाई और आज की कुछ महतपूर केंटरफेस पर हम लोग चेर्चा करेंगे इसके पहले आप लोग उसी छोटी से रुकेस कि प्लीज वीडियो को जल्दी जल्दी आप लोग शेर करते हैं फिर हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं धीरी धीरे अपनी स्पीट को पढ़ने की स्पीट को आप लोग क्या करिए थोड़ा सा जो है इंक्रीज करिए स्व मेचिज और आपके साथ आपकी चीज़े क्या हो आपको सानमें आए होंगी और हम लोग वीडियो को स्टार्ट करें इसके पहले हम लोग last day का यानि की 18 जोलाई यानि की 18 जोलाई के जो कंटरफेस हम ने किये थे उसका हम लोग revision करते हैं और उसके बाद फिर हम लोग 19 जोलाई के कंटरफेस पर आएंगे इसके लाव में आपको बता दूँ कि last में वीडियो के अंत में हम आप लोगों से एक question पूछते हैं हमारे दोरा एक question पूछा आता है जिसका उत्तर दरसल आपको comment box में जागर के देना होता है और मुझे उमीद है कि आप लोग जादस जादा comment किया करेंगे ताकि हो सकता है कि सेम वही question जो मैं पूछता हूँ आपके exam में पूछ ले ठीक है तब आपको समय आएगा कि यार comment कर देते हैं शायद तो चीजे दिमाग में रहती ही क्योंकि जब आपको चीज सर्च करते हो देखते हो गूगल पर देखते हो तो क्या होता है उससे जब आप एक चीज सर्च किया करिए साथे साथ में like जरूर कर दिया करिए चलेओ फटाफट हम लोग रिविजन करते हैं अपनी आखों को बंद करिए या फिर सामने अपने copy को रखिए और जो मैं प्रश्ण बोल लाओं उसका उत्तर खुझ से देनिक कोशिस कीजिए कि क्या आपको उसका उतर आता अब हली में सुरीनाम के अगले राज़ोत की रूप में क्या है निउठ होएँ इसके लावा हाली में किस साहर के दौरा एक दिन में 11,2,1,000,000 के ऊपर पाधार ओपर किया गया है तो साहर कौन सा है वो है आपका इन दौर इसके लावा हाले में किसे भारत के नए विदेश सची की रोप में दरसल निवत किया गया है यह पर समने दो बार मैं इसको करा चुका हूं ठीक है तो इसका उत्तर हो जाएगा बिक्रम मिस्री इसके लावा हाले में किस आदिवासी समूह दरा एक अलग आदिवासी दरसल राज्य की मांग की जा रही है जोरो सोरो से इस पर भी हमने कल आपको रिट्रेस में चीजों को बताया था अगर आपने कल का वीडियो नहीं देखा तो आप दो देख रीजेगा ठ भील इसके लामा नेक्ट कुशन है आपके सामने कि हाली में यानि कि भारत का वस्तियूम सेवा निर्यात जून दोहजार चौबिस में कितना हो गया है तो वो हो गया 65.47 अरब अमेरिकी डॉलर याद रखेगा इसके लामा हाली में पधा मंत्री मोजी द्वारा किस दिन ठा आधार सीला रखी गई है तो वो रखी गई है आपके 13 जुलाई यानि कि 13 जुलाई को याद रखेगा इसके लामा अंतर राष्ट ये आपराधिक नियाय दिवस मनाया आता है कम मनाया आता है ये मनायाता है आपका 17 जुलाई को यानि कि 17 जुलाई को और इसके बारे में हम आपसे जो लाश्च वीडियो में में प्रम सुन्दर सा उसका उत्तर का होगा सभी लोगे ने इसको इंशती सहीस से बताया था जाने हैथ भारती समश्जकारिपाली का सक्तियां किंए नखिप्थ हमस्ध सविट ओती है कल भी हमने आपसे कहा था मैं फिर से आज कह रहा हूं कि यह प्रशन क्या है आपके एक्जाम के लिए महत्पूर है आए आगे बढ़ते हैं हम लोग अब आज का हमारा पहला करेंट है कि इसमर्निक जो है थियर्टर फेस्टिविल का आउजन कहां पर किया जाएगा भी हाली में यह आपको बताना है आपके सामने चार अपसंदिये के हैं लखनों बैंगलूरू इंदोर या फिर इन में से कोई नहीं तो इसका जो सही उत्तर हो दो होगा वोगा आप्शन नमबर यानि की बैंगलूरू में दरसल इसका आउजन अभी किया जाएगा चलो देखें इसके हम लोग तो इसमर्निक थेयर्टर फेस्टिवल का आउजन हाली में बैंगलूरू में किया जाएगा या देखिएगा और इसके अंतरगत दरसल 4 बं रखना है और इसके बार वरस्त224 में कि एक्जाम में रखना। यह फैक्ट भी आपको याद रखना है इसके लामा विंक्स टू आवर होप यह important है आपके लिए प्रस्ट ने ठीक है तो विंक्स टू आवर होप और यह हैं इसका इस पुस्तक का निमरिखेत में से किस के भाष्रो का संकलन है आपको बताना है तो यह दरसल नरै भांशनों का संक्रन होगा इसमें या द्रौपदी मुरमू के या फिर अब्दुर कलाम जी के या फिर सुस्मा शुराज जी के तो इसका सहीतर क्या होगा फटा फटा आप लोग बताइए ये एक e-book भी है या देखेगा ठीक है तो इसका सहीतर होगा आपका पुस्तक द्रौपदी मुरमू के प्रमुक भांशनों के यह एक संक्रन है इसका द्रौपदी मुरमू के भांशनों पर क्या है आधारत एक पुस्तक है यह क्यों से यह e-pustak है इसको भी या दुखेगा ठीक है इस पुस्तक का शौट कपी में रहेगा और केंद्रे क्रिशमंत्री सिराव सिंग चवहान इस इपुस्तक का लोकारपड उन्होंने किया है यह बात आपको यादख नहीं हो सिराव सिंग चवहान के बारे में आप लोग को अलड़ी पहले से पता रहा होगा कि कौन है यह ओके तो यह हो गया हमारा फैक्ट है और लोकारपड कप किया गया है इस पुस्तक का 18 जुलाई को यानि की 18 जुलाई को यानि की कल इसका लोकारपड किया गया है ठीक है चलो आगे बड़ते हैं हम लोग नेश कुछन है हाल ही में किस राज के उच्चनाय अले ने उस राज के मुखमंत्री और दो अन्य नेताओं के वहां के राजपाल के खिलाफ बयान देने पर रोग लगा दी है यानि कि ऐसा कौँ सा हाई कोट है किस राज का हाई कोट है जहां के हाई कोट ने वहां के सियम और कुछ अन्य म बोलना जो है मानिहानि में आता है और ऐसे में वहां के कोट ने रोग लगा दी है तो वो कौन सा कोट है कलकत्ता उच्चनेयले है लखनो उच्चनेयले है पटना उच्चनेयले है या फिर इन में से कोई नहीं तो इसका सही उत्र हो जाएगा आपका option number A अथार कलकत्ता उच् रखिएगा तो यहीं फैक्ट यहां पर मेंशन किया गया है कि हाली में कलकत्ता उच्चनेयले ने बंगाल के मुक्मंत्री और दो अन्य नेताओं को राजेपाल सीवी आनंद बोस देखो राजेपाल का नाम याद रखना क्योंकि चर्चा में हैं तो मैंने आपसे कई बार क रहा है कि जब कोई राजेपाल या मुक्मंत्री या इसे सम्धानिक पता उपर बैठे बेखते कर चर्चाओं में रहते हैं तो उनसे संब्हुनित प्रस्नी क्या होता है आपके एक्जामें पूछ लिया आता है तो राजेपाल कौन से इस समय महां के राजेपाल सीवी आनं जंद वोस के खिलाफ सोसल मेडिया पर किसी भी तरह के बयान देने पर क्या करती है रोक लगा दी है ये फैक्ट आपको क्या करना है याद रखना है इसके लामा डिटेस में अगर हम बात करते हैं तो उच्छे नयाले में नियायमूर्थि कौन किष्णा राओ की खंड़फ की और से डायर मानेहानी के मामले पर अपने अंतरिम आयदेस में ममता बनर जी और त्रिमूल कांगरेस के अनेनेताओं को 14 अगस्त तक सोसल मेडिया पर किसी भी तरह के ऐसे बयान दोने से रोक लगा दिया है जिससे राज़िपाल की मानेहानी होती हो तो ये अपने आप मे क्या है बड़ी न्यूज है अपने आप में और अक्सर आप लोग ने देखा होगा कि दरसल मुख्यमंत्री राज़ेपाल में जो है दुन्द की स्थि बनी रहती है कई बार ऐसा होता है कई बार राज़ेपाल मुख्यमंत्री के फैंस लोगो गलत बताते हैं और यहाँ पर ज़ादा माने जाती है क्योंकि राजिपाल कहीं न कहीं क्या होता है कि इन सरकार का एक नुमाइंदा होता है अपने आप में ठीक है तो इस पर हम लोग कभी डेस में चर्चा कर लेंगे कि आज खिर ऐसे मामले क्यों उड़ते हैं क्या खिर क्या कुछ इसमें दौंद की स्थत तास्क फ़र्स्ट आप लो राजिपाल के बारे में डेकर यानि कर वर्रक फाल के राजपाल की ख रीक का को शक्तिया होती है तो चूंकि चरचाव हो जू What पहले कि गवर्नर के बारे में यानि कि राजयपाल के बारे में । अब प्रवड़की की संस्थान का उधगाटन किया गया है चार आप सेन आपके सामें देगे हैं फरीदाबाद लखनओ मुंबई सीतापुर बताइए इसका सहुत्तर क्या होगा तो इसका सहुत्तर होगा आपका आप संन नंबर क्या हो जाएगा कहां पर फरीदाबाद दरसल इसक उद्धाटन अभी किया जा रहा है आईए फैक्ट हम लोग देखते हैं इसके फटाफट तो हाले में फरीदाबाद में एसिया की पहली स्वास्थ अनुशंधान समंधी प्रीक्निलिकल लेटर्क सुभधा यानि कि ट्रांसनेशनल स्वास्थ एवं प्रवद्वगी की संस्थ उद्धाटन क्या किया गया है उधगातन इहां पर किया गया है इसके लामा यहां दुनिया में नवी और पूरी आजीक में ऐसी पहली निन्यों निंट्रक प्रव्व्षाला होगी यह अपने आप में क्या है एक अच्छी उप्लब्दी है भारत के लिए और ये अउस्यृ बैसिक के स्थर पर भारत में पहली बार हो रही हो या चर्चाओं में बहुत ज़्यादा रही हो तो ऐसे निउस आपके एक्जाम के लिए क्या होती है महतुल होती है और ये भारत के लिए क्या एक उपलब्दी है ऐसे में ये प्रशन आपके एक्जाम में पूछा जा सकता है याद देखिएगा चलो आगे बढ़ते हैं लोग नेस्ट कुशन है हाल ही में अंतर राश्ट्री मुद्रा कोस्ट इसको क्या बोलते हैं आई एम एफ ने वित्वर्स दोहजार चोविस पच्चिस में भारत के आर्थिक विद्धिदर का पूर्वानमान 20 अंक से यानि कि 20 अं कर दिया है तो हाली में अंतर राश्ट्री मुद्रा कोस्ट इनकी आई एम एफ ने वित्वर्स दोहजार चोविस पच्चिस में भारत के आर्थिक विद्धिदर का पूर्वानमान 20 अंक से बढ़ा कर कितना कर दिया है 7 परशन कर दिया गया ये फैक्ट आपके लिए क्या है important है नो डाउन कर लिजेगा इसके लामा इसे से पहले अपरेल में IMF ने भारत के सकल घरेलू उत्पाद का अनुमान 30 अंक बढ़ा कर कितना कर दिया था 6.8 परशन कर दिया था अगर आपको ये news याद हो मैंने कराई भी था शायद आपको इसके लामा इसके साथ ही भारत दुनिया की सबसे तेजी से बढ़ती अर्थ व्यास्थाओं में से एक हो गया है ये फैक्ट आपके लिए क्या important है और ये भारत के लिए बहुत बड़ी उपलब्धी है कि जिस तरीके से वैस्विक पटल पर जो उथल पुथल चल रही है बीच में कोरोना आया था फिर जो है उधर युक्रेन का युद्ध हुआ फिर रस्या की चीज़े दिक्कत कर गई और ऐसे स्थती में दरसल भारत अगर तेजी के साथ जो है आर्थिक वद्धी कर रहा है तेजी से बढ़ती अर्विस्थाओं में से एक ह जो है भारत के लिए क्या है यह खुश्खबरी वाली बात है चलो ठीक है आगे बरते हैं लोग नेश्ट है अब हम लोग थोड़ा सा आई में पर लेते हैं क्योंकि ऐसे प्रशनाव के एक्जाम में पूछे जाते हैं क्योंकि मैंने कई बार पोला है कि जब कोई इंटरनेस इसको ही बोलते हैं ठीक है तो इसका यह क्या है यह से राष्ट की एक प्रमुख वित्तिये एजनसी है यह बात आपको जाद रखनी है इसके लामा मुख्यालय यानिकि इसका हैड कोटर कहां पर है वासिंगटन डेसी में है ठीक है इसके लामा अस्थापना वर्स जुलाई 1944 की जुलाई 1944 और उद्देश क्या है मौद्रिक सहयोग को बढ़ावा देना ठीक है और साथी साथ में वैशिक गरिभी को कम करना भारत की संद्रफ में आगर हम लोग आएमेफ की जो है इंपोर्टन को समझते हैं तो दरसल जब से भारत आजाद हुआ तब से आएमेफ ने कई बार दो है दरसल भारत के मदद की है चाहे वो दरसल एमेजनसी के समय की बात हो या पाकिस्तान भारत का युद्ध हुआ था या दिसकी आजादी के बात की बात हो और आने कई जगहों पर जो है आईमेफ ने बड़े लेबल पर दरसल भारत को करस देने का काम किया है त तो कहीं न कहीं भारत के लिए क्या एक बहुत अच्छी एजनसी है इसने भारत की निश्यत रूप से बहुत ज़्यादा भरत को दिया है ठीक है तो हो सकता है कभी-कभी आपसे पूछ ले कि आएमेफ का भारत की संद्रफ में क्या उपयोग है या क्या महाकपुर योगदान रखता है ऐसा प्रसन में पूछ ए आपको याद रखना है कि दरसल आएमेफ का रोल भारत की पर्पेक्श में क्या है इसको भी आप लोग मेंस के प्रश्न ना करने पाएं चीज़ें को समझते चलिएगा प्रश्न इसे प्रकार से पूछता है फिर आप लोग कहते हो कि सर ये तो out of syllabus आ गया प्रश्न कभी out of syllabus नहीं होता है वो syllabus से correlate ही होता है बस होता है दिक्कत क्या होती कि आप आप चीज़ें को समझ नहीं पाते हो अब मैं IMF बता रहा हूं तो IMF का योगदान भारत की परपेक्ष में क्या है ये प्रश्न पूछ रखता है तो no down कर लो मैंने बूला तो इसको अब बैठेर होगे इसे बता की तरीके से तो नहीं कर पाओगे फिर दिक्कत होगी ठीक है इसलिए ठीक है चीजें आपको गुस्सा आ रहे होंगे सर क्या बोलने हैं लेकिन बाते मैं इसलिए कह रहा हूं कि कि आप चीजों को करते जाओ महिनत करो कलम चलाओ बैठेर होगे इस तरह कि तो नहीं होगा फिर है ना कलम चलती जहीं कि दिमाग चलते रहना चाहिए तब चीजें आपको ज्यादा फाइदे मंद करेंगी यानि कि IMF का रोल भारत की परपिश में क्या है ऐसा पॉइंट आपको याद रखना है प्लस यह जो फैक्ट हमने आपको बताएं यह सारे फैक्ट आप जो है प्रिम्स के पॉइंट आप इससे इसको रिडी कर लिजेगा च चार अप्शन दिया गए है पहला अप्शन ए बैंगलुरू बी चैनाई सी वाइनाड या इनमें से कोई नहीं तो इसका सहीत्तर होगा आपका आप्शन नंबर ए यानि कि बैंगलुरू में दो है अभी डबल डेकर जो है क्या हुआ हुआ है इस तरीके से फ्लाइवर बना क्या होगा वहां जो आपके नॉर्मल होंगी वो चलेंगे ऊपर मेट्रों चलेगी इस तरीके से बनाएगया है चलो आई हम लोग से बैख्या देखते हैं तो पहला पॉइंट वही सेम कि हाली में बैंगलुरू में दच्वी भारत के पहले डबल डेकर फ्लाइवर का उधगाटन किया गया है फ्लाइवर का उपरी जो हिस्सा होगा वो मेट्रों के लिए होगा और जो इसका निशला हिस्सा ह ने किया है तो आपको तुर्ण बताना है उप मुख पंत्री डीके सिव को मार दो रहा ठीक है चलो आगे बरते हम लोग नेस कुछन आपके लिए हाली में कहां पर भारत के पहले वर्ड आडियो विज्वल एंड इंटर्टेंटमेंट सम्मिट यानि कि वेस इसको बोलते है पहली बार कहां पर हो रहा है तो वह आपके सामने चार प्षण दिये गए है अ आप्षण नई दिल्ली में हो रहा है दी गोवा में सी मुंबाई में डी इनमें से कोई नहीं बताएए इसका उत्तर क्या होगा फोटाफट तो इसका सही उत्तर होगा आपका option number हो जाएगा क्या B यानि कि गोवा में और चूंकि पहली बार इसका आउजन भारत में हो रहा है तो ऐसे में यह प्रश्ण आपके लिए क्या है महत्पून है आपके एक्जाम में आ सकता है लगभग लगग आ सकता है ध्याने केगा इसको चलो देखे देखते हम लोग इसकी हाली में गो क्या होगा 20 से लेकर के एक सगेंड जस्ट वेट यह आगया यानि कि इसका आउजन 20 से लेकर के 24 नॉम्बर 2024 के मद्ध में आज़ित किया जाएगा डेट याद रखना कई बार आपको जो है एक्जाम में आपके डेट पूछ लेता है तो यह आपको याद रखना है इसके लामा वेपस का आउजन 25 भारती अंतराष्टे फिल्म महुत्सों के साथ आउजित किया जाएगा जो आपका पच्पनावा भारती अंतराष्टे फिल्म महुत्सों है उसी के दुरान दरसल इसका आउजन किया जाएगा तो यह आपको जाएगा और जो यह आपका पच्पनावा जो है भारती अंतराष्टे फिल्म महुत्सों है यह भी आपके लिए एक्जाम के लिए क्या पॉइंट है यहां सभी कई बार प्रश्ण पूछ लेता है तो इसको भी आपको फैक्ट इसके भी आप लोग देख लिएगा गूगल पे सब्स करिएगा भारती अंतराष्टे फिल्म होसो इसके बारे में जो कुछ फैक्ट डेट आपके पास आएगा उसको आपको रेडिक लेना है तो टास्क आपका दूसरा क्या है टास्क टू आपका यही है कौन सा टास्क टू आपका यह है कि पश्पनमा जो भारत रवांडा के नए राजपती कौन चुने गए हैं आपको बताना है पहला आप्सन पोल कागा में मुहम्मद फिर इर्फान मसूद आलम या फिर डी सेख अब्दुल्ला तो इसका सहीतर होगा आपका ऑप्सन नंबर ए आथा पोल कागा में हाली में रवांडा के नए राश् पूरिका में से एक छोटा सा क्या है देश है इसके लामा राज़ानी क्या है किगाली है करंसी क्या है रवांडा फ्रेंक है और इसके दक्षण में यानिकी जो मैप अगर आप देखेंगे ठीक है तो इसके दक्षण में क्या है वरुंडी है पूर्व में तंजानिया उत्त करके गुजरती है यह फैक्ट भी आपके लिए क्या है इम्पॉर्टेंट है और कीवुजील इसको याद रखेगा कीवुजील रवांडा को पस्चिम में कांगो लोकतांतरिक गड़राजे से क्या करती है अलग करती है ऐसे अपके एक्जाम में कई बार मुशा आता है ठीक है तो जब भी आप करेंट को रेडी करें तो इस प्रकार के प्रशनों को यहां पर दिये गए हैं यह दो फैक्ट आपके लिए क्या है important है इसको आपके लिए कि बताना आपको क्या इसका सहुत्तर होगा आपको बताना है कि राश्पती की निर्वाचन की जो नियुंतम उम्र होती है वो कितनी होती है बहुत आसा प्रशन है और कई बार क्या होता है इसमें confusion की स्थति हो जाती है इसलिए मनें इसको डाल प्रशन की confusion ना हो आपको ठीक है कि कई बार क्या होता है अब देखो 25 35 ठीक है यह तीन तो बड़ा सांथ मतलब लग रहा है कि नहीं से कोई होगा 18 साथ मुश्किल लग रहा होगा आपको हो जगता किसी को लग भी रहा हो तो confusion कई बार हो जाता है इसलिए confusion ना हो इसलिए हम तो आज का हमारा जो प्रशन है वो टिपड़ी वाला है यानि की जिद पर टिपड़ी आपको लिखनी है एक टिपड़ी आपको लिखनी है आई मेफर यानि की अंतरास्टे मुद्रा कोश पर और दूसरी टिपड़ी लिखनी है आपको डव्ल्ट ट्रेड अनुशन यानि क provider TV 20 सुभयापर संग्ठन के ऊपर आपको टिपड़ी लिखनी है दोनों जो सँठा है आपकी एक्जाम के लिए क्या है महत पुर्ण है और दोनों पर आपको क्या करनी है टिपड़ी लिखनी है तेक है तो यह हो गया आज हमारा महत पुर्ण लोग वीडियो सेक्शन और कल मिलेंगे हम लोग एक नएक एंटरफेस वीडियो के साथ तब तक आप लोग पढ़ते रहिए मस्त रहिए वेस्त रहिए मिलते हैं कल तब तक के लिए जैहिंद जैभारत थैंकि थैंकि सो मस्त बाबाई टेक क्यर और वेस्ट